Hello everyone, welcome to my channel. Carat और कैरेट, इन दोनों कैरेट में जमीन आसमान का अंतर है। मैंने इससे पहले दो वीडियो बनाई है जिसमें मैंने आपको इसके इस इस कैरेट और कैरेट के बारे में बताना भूल गई थी, तो सॉरी, आज मैं इसकी वीडियो बना दे रही हूँ। ये मेरी सजा है कि मैं इसके बारे में आपको बहुत ही अच्छे से समझाने की कोशिश करूंगी। इन दोनों कैरेट में क्या डिफरेंस है इसको मैं समझाने की कोशिश करूंगी। देखिए, जो के फॉर कैरेट है, K A R A T carat है, ये सोने की शुद्धता को, प्योरिटी को बताता है। This is the unit of purity of gold, ठीक है। ये सोने की शुद्धता को बताता है कि आप 22 कैरेट का ले रहे हो, 24 कैरेट का ले रहे हो, 18 कैरेट का सोना ले रहे हो, तो ये प्योरिटी को बताता है कि सोना कितना प्योर है, ठीक है। इसको, इस के को, जो के फॉर है, के के वाला जो कैरेट है जो सोने में यूज होता है, आपने अपने गोल्ड के किसी भी ज्वेलरी में आप देखिएगा उसमें के ही यूज होता है, सी नहीं होता है, के यूज होता है। तो ये गोल्ड के लिए इस के का यूज करते हैं, इसको शॉर्ट फॉर्म में के से रिप्रेजेंट करते हैं। अब बात आती है C, C A R A T, इसको भी कैरेट बोलते हैं, बट बट ध्यान से सुनिएगा, ये हीरे के लिए नापा जाता है, हीरे की वजन नापने की यूनिट है, है ना। जो मैंने पहले के के बारे में बताया वो शुद्धता नापने की यूनिट है, बट ये कैरेट जो सी वाला कैरेट है ये हीरे में इसका यूज होता है और ये हीरे के वजन को नापता है। और, और इसको मोती के लिए भी यूज किया जाता है, मोती का भी अगर वजन लेना होता है तो इसी सी का यूज किया जाता है। तो दोनों ही कैरेट में जमीन और आसमान का फर्क है, एक शुद्धता को नापता है, एक उसके वजन को नापता है। और एक और बता रही हूँ कि जो कैरेट है, सी फॉर कैरेट है, आप जैसे कि अगर आप एक कैरेट एक कैरेट वजन का हीरा लेते हैं तो वो 200 मिलीग्राम का होता है, मतलब कि बहुत महंगा। एक कैरेट हीरा मतलब बहुत महंगा होता है, वो 3 लाख से लेके 30 लाख तक हो सकता है। मतलब कि जो आ,
हीरे की जो वैल्यूएशन होती है वो चार सी पर निर्भर करती है, चार सी से इसका वैल्यूएशन होता है।
कलर, कट, क्लियरिटी और कैरेट, कलर, कट, क्लियरिटी और कैरेट, इन सब पे इसकी वैल्यूएशन होती है। कितना उसमें कलर है, कितना क्लियरिटी है, कितना उसमें कट है, है ना, इस हिसाब से उसका वैल्यूएशन होता है। ये एक कैरेट का जो हीरा होता है वो तीन लाख से तीस लाख का, इससे ज्यादा भी हो सकता है। तो ये इस पे, तो इस तरह से आप कैरेट और कैरेट में कंफ्यूज मत होइएगा, दोनों अलग अलग चीज है, दोनों एक नहीं है। एक शुद्धता को नापता है, उसके वजन को नापता है, हीरे के वजन को नापता है। I hope कि मैंने वीडियो में अच्छे से आपको समझाने की कोशिश की है। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Tata, bye bye, take care.